गुट इवनिंग मैं टे फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग मैं आडबल विजबल हूँ आप लोग मुझे सुन पार अदेख पारो तो गाइस लेट मी नोग सुन पारो देख पारो आप लोगो को का मैं आप लोग को चेक कर लो helps एम एं इऑ пред गी जैर मैं आप लोग को देख पार न allow तो बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का वेल्कम तु यू आल इन मा यूट्यूब चैनल अजीत तिवारी सर थैंक्स इजड थैंक्स मंडीकांत वेलकम दीपक तुनाल देखिए मैंने आपकी बात मानी और मैंने सेशन स्टार्ट किया सुशांत कैसे है राजश्वरी र दूस्तिवारी हाओ और यू कैसे हैं बिटा आप दीपक आपका स्वागत है अमित गुडिवनिंग दीप सिखा ओके थैंक्स नो डैट सुबजीत हाओ वर यू को कि असपर नमस्ते दीपक सर्मा बहुत अश्रवाद तुडिवनिंग दीपक ओके आजय थैंक्स फॉर आपके कमेंट को पिंद कर दिया है इन एल टू ओके आरूश थैंक्स नो डैट रिंपी हावर यू सो थैंक्स माटे फ्रेंस वेल्कम तु यू आल और माई यूटूब चैनल एटी एस डैट इस अजीट तिवारी सर्थ सो माटे फ्रेंस सबसे पले में आप लोगों को सबस पले में आप लोगों को एक जमाजम थैंक्स बोलना चाहूंगा गाईस पॉर यूर ओसम रिस्पोंस जो आप लोगों ने जमाजम मुझे रिस्पोंस दिया तो फर्स्ट आफ आफ ओल अ बिक थैंक्स तो यू आल चालिए तो यस ना मेरे फ्रेंस मैंने आपके सेशन को बह बहुत सब्सक्राइब आफ बिक तो यसम ऐचितिवारी तो यह व्यू आपके से पिस्टी आफ लागों को प्राइब आप लेख शिया थैंक्स पांदर आफ लागों मेने थस लाकी जादा जादा ओना आफ लागों प्राइब आप रिक नाट यह ए दूना एंट इस विवि communication for IES and so on and guys for different background for UPSC CSC that is IES examination और जाइस बात है जब इस लेवल की क्लास लोगे तो लोवर लेवल की exams तो अपने आप ही निकल जाएंगे है कि नहीं तो आप सब लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है मेरे इस YouTube channel में guys I used to interact a lot मैं आपसे खूब इंट्रेक्ट करता हूँ and interaction is most important part my friends आज थोड़ी से दिक्कत यह हुई है कि in today's session timing थोड़ी change हुई है तो बहुत लोगों को आज साइद 930 पर हमें वह join करें and guys यह timing भी आप लोगों के request पर ही मैंने change किया है आप में सके लोगों का request आएका sir timing 9 to 10 कर दीजे गुद इवनिंग गुद इवनिंग शॉबिक how are you good evening good evening so guys listen a very innovative concept for you 90% as I promise with you मैंने आपसे वादर किया कि 90% we are going to memorize in the live session question is वो कैसे वो कैसे संभाव है simply because of 5L concept यह आपके साथ लागू होने वाला है good evening good evening ठेक बिलकुल so guys वो डिपेंड करेगा या आप समझो 5L concept 90% memorizing strategy in the live session very important revision we are going to revise first then let's learn जो हम करेंगे let's interact जो मैं आपसे कर रहा हूं let's recap जो हम last में summarize करेंगे और guys I am going to add a new chapter हम हर session के last में कल वाली class से आज मैं औरली पूछूंगा कल वाली class से हम लोग let's solve में mcqs करने वाले हैं okay तो आप जल्दी से इस बात को समझें जैसे आपने कितनी concentration से मेरी class सुनी last में let's solve में mcqs अगर आपको यह idea अच्छा लगा give me a big thumbs up welcome नीभा आपका स्वागत है है न कैसे लगा आपको concept let's revise let's learn let's interact let's recap and let's solve तो यह हम लोग करने वाले हैं सुक्विंदर स्वागत है आपका है न guys आए इस बातों को आगे समझते हैं so my friends right now we are going through awesome series of biology important यह नहीं है guys कि series कब खतम होगी अतुल good evening good evening important यह है my friends कि series कितनी ultimate होगी and yes we are going to make it awesome we are going to make it ultimate थोड़ी आज timing change हुई है तो बहुत से लोगों को यह नहीं पता था कि आज session guys now Monday to Friday 9 p.m. I am repeating Monday to Friday 9 p.m. session के last में आपको link अपने आठ दस दोस्तों के साथ जमाजम सेर करना है fine guys so biology is very important I revise करते हैं एक quick recap आपको सुनना है concentration बना के good evening यती welcome एक concentration बना के आपको सुनना है Greek word bios and logos study of plant animals and microorganisms जल्दी से आप comment section में लिख कर बताओ father of biology कौन हर्या father of biology कौन हर्या चल्दी से आप लिख के बताओ father of geology कौन क्या दोनों के पापा जी एक ही है ठीक बिलकुल so father of biology and geology is Aristotle Aristotle theophrastus in case trend father of plants की study botany Lamarck and tree awareness gave the term biology guys are you ready for the khamajam revision for the awesome revision haggony are you ready for the awesome revision my friends let me know welcome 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 you to aap sub logo ka baha swagat hai so guys Lamarck performed experiment on ziraaf हम लोग क्या कर रहे है right now we are revising in our let's revise segment Lamarck performed experiment on ziraaf आपको याद आ रहा है और उन्होंने पताया कि कैसे पहले जिराफ की गर्दन चोटी थी और in the process of eating leaves present at the top of the trees is stretching of neck responsible for evolution of a longer neck और हम ने समझा कि Lamarck ने थी theory theory of inheritance of acquired character guys there was a wise man सब दो को ध्यान से सुनेंगे there was a wise man whose name is dash who rejected Lamarckism there trick दी आपको trick दी आपको there was a wise man who rejected Lamarckism name the wise man कौन थे wise man who gave germ plasm theory उन्होंने का भई somatic changes आगे transmit नहीं होंगी पहलवान के बेटा पहलवान नहीं होगा बसरते की वह excise करके body बना ले who gave wise man वाज वीज मैन ट्रिक दिया था दियर वाज वाइज मैन नेम है उनका वीज मैन तू परफॉर्म experiment on the rats याद करिए चुल्म ढढ़ा दी चुहे चुहियों पर और 22 परी तक उनकी पूछ कारते रहे ओ माइग गॉड ठीक और फिर मैंने आपसे एक सवाल पूछा था गाईज याद करिए मैंने आपको पिछले class matrix दिये थे कौन सी nutrients micro और कौन सी nutrients macro ठीक मैं nutrients के नाम लूँगा आप बताओगे यह micro है कि macro है have a look on screen nitrogen potassium phosphorus जल्दी से लिखें आप a लिखोगे तो micro m i c r o p लिखोगे तो macro m a c r o n k p micro या macro n k p micro या macro हरी अब हरी अब जल्दी n k p ट्रिक दिया था नदिया के पार जितने लोगों की मेरी आज पहली class है नीचे गाइस प्ले लिस्ट दिया हुआ है नीचे गाइस ठेलिग्राम चैनल का description में लिंक दिया है मेरे facebook page का description में लिंक दिया है एक playlist of this life science series लिंक दिया है वो सब आप जमाजम जॉइन करें गाइस बिलकुल चीफ medical officer नदिया के पार कैसे हो गया चीफ medical officer carbon magnesium oxygen नदिया के पार nitrogen potassium phosphorus कैसे calcium sulfur हो गया hydrogen और फिर मैंने पताया था emotional नहीं होंगे जमाने में मुहबत बड़ी डैस कहलाती है जमाने में मुहबत बड़ी डैस कहलाती है चल्दी से डैस में क्या पताया था आपको iron और copper जमाने में मुहबत zinc, manganese, malbedon, pari, boron, fecu, iron, copper, chlorine कलाती है अल दिस आर group of all दिस आर group of micronutrients भाई जहां पे carrier की इतनी मारा मारी एक-एक questions अंदर और बाहर वहां मुहबत जैसी बिमारी की मोस्तल नहीं होंगे कम, rare, that is micronutrients ओके जैबर जैस परफॉर्मेस कोई किसी को fake को नहीं बोलेगा यहां पे iron और copper की बात हो रही है जितने आपके friends, CDS, EPFO, CAPF, UPSC, CAC ठेक उसके साथ UPPCS, Bihar PCS, SSC, Railway Banking जहां जहां live sciences biology आती है उनको आप बता दोगे मेरी सीरीज के बारे में Monday to Friday 9 p.m. live guys आईए आगे बात करते हैं we are going to interact a lot आपको जो biology लोगों को समझ में नहीं आती हम लोग 90% उसका याद कर रहे हैं है कि नहीं always you guys are awesome मेरी सब्दों में you guys are जमा जम बात करेंगे branches of biology की एक quick fast recap के साथ आगे बढ़ेंगे यह देखिए ठियोफ्रेस्टेस father of botany study of plants फिर हमने बात की एरिस्टोटल की father of biology हिंदी में बोलेंगे जन्तू सास्त्र father of biology जियोबिज्ञान के जनक एक plants की बात करेंगे आगे चर्चा होगी तो बोटनी बनस्पति सास्त्र और बोटनी आपके माइन में आने वाला है guys okay जोलोजी की बात आपसे हो चुकी है यह लेमार्क और की बात मैंने की आपसे एनाटोमी इंटर्नल स्ट्रक्चर एग्रो नौ एग्रोलोजी स्वाइल साइंस डिलिंग इस्पेसली विट प्रॉडक्शन आफ क्रॉप्स एग्रोस्ट्रोजी बदाया था घासों का अध्यान शरीर के आंतरिक भाग के अध्यान इंटर्नल स्ट्र स्ट्रक्चर इस एनाटोमी एनाटोमी ऑफ यूमन बॉड़ी आर्थोलोजी जॉइंट एपी कल्चर रियरिंग ऑफ हनी बी फॉर हनी सहब के लिए एंत्रोपोलोजी के बारे में मैंने आपको बताया था माइडिफ्रेंस एग्रोलोजी क्विक रिक्याप करेंगे अभी हम रिवीजन कर रहे हैं तो मैं थोड़ा फास्ट हूँ जैसे मैं लेट्स लेंट प्याऊंगा मैं अपनी नॉर्मल पेस प्याऊंगा घासों का अध्याँ फिर आपने बताया कि बैंबू इस दा लॉंगेस ग्रास अर्थोलोजी एग्रोलोजी कंफ्यूस नहीं करेंगे कि हमने आप से बाते की थी याद है आपको एंटोलोजी एंज्जियो लोजी फूलो का अध्यान कल वाली क्लास और सम होगी और फ्लार कल हम फूलो की बात अच्छे से करेंगे फूलो की बात अच्छे medical engineering तो कल हम फूलो के अध्धन के बारे में आपसे विस्ति चर्चा करने वाले हैं एंजियो लॉजी study of blood vasco system ब्रायो लॉजी को मैंने कहा था एंफीबियन of plant kingdom एंड्रो लॉजी इसके बारे में आप अच्छे से पढ़ोगे कौन कौन से गरबडिया हुई फिर बायो मेडिकल की बात बायो मेडिकल इंजरिंग की बात आपसे हुई थी यहां तक गाईस मैंने फास्ट इसलिए मूफ किया कि हम यहां तक पढ़ चुके थे नाउ अंडर नॉर्मल पेस लिसन वेरी क्यरफुली एंड गिव मी अपिक जमाजम थमसब घिव मी अब बिक जमाजम थमसब हर्याव माइक्रो पालोजी हिंदी मों बोलेंगे सुक्ष्म जैविकी ऐसा कुछ है क्वेशन इस क्या है माइक्रो बायो लॉजी अब थ्यांस सुनना इस्टड़ी ऑफ माइक्रो और्गनिजम्स बहुत रिलैक्स बैटना इस्टड़ी और ध्यांस सुनना सुच्छम जीवों का अध्यान Study of Micro Organisms बहुत रिलेक्स बैटना अभी पूरा याद करा के छोड़ूँगा For example Bacteria Hindi में जीवाणू For example पंजाई पंजाई को कई बार अलग करते हैं चलिए मैं अलग कर दे रहा हूं ताकि आपको confusion नहों For example Virus Hindi में विशाणू Bacteria पंजाई पंजाई को मैं अलग कर दिया Virus पंजाई के एक अलग से ब्रांच आ चुका है बात करूँगा आज ही ध्यान से सुनना Guys Be ultra attentive Now we are going to Memorize हम लोग बहुत ही याद करने वाले है आपने कोई भी packet वाला दूद देखा है आप जिस रज्ज से हो Find Find Guys Always milk के packet में लिखा होता है हिंदी में Pasture इंग्लिस में Pasturized इसके दो मेथड होंगे popular L-T-H-T Low Temperature High Time H-T-S-T High Temperature Short Time बहुत रिलेक्स बैठेंगे ध्यान से सुनेंगे इस टकनीकी का नाम Father of Microbiology के नाम पे रखा गया सुक्षमजैवकी के जनक के नाम पे रखा गया Who is Father of Microbiology Guys मैं आपको एक सलाह दूँगा आपको एक सलाह दूँगा अगली क्लास से निक्स क्लास से आप पेज पेंसिल, नोटबुक, कॉपी, किताब स्लेट, दवार, वाटेवर आप लेकर बैठे फिर हम लोग इस लेवल को इस क्लास के लेवल को एक अलग लेवल पे ले जाएंगे किसने लुइस पास्चर लुइस पास्चर ये कौन है, पापा जी है किसके पापा जी पादर ओफ माइक्रो बालो जी सुक्ष मजयवकी के जनक, कितनी जबरजस हिंदी बोल रहा हूँ ताकि मारे हिंदी माध्यम के बच्चों को कोई दिक्कत न हो पहली बार मैंने आप लोगों के लिए सीखा है बहुत जल्दी पीपिटीज में हिंदी थोड़ी वो दिखेगी फादर ओफ माइक्रो बालो जी लुइस पास्चर लुइस पास्चर जीशन ही यह कौन है ही डेवलप तेकनीक अवफ पास्चर जिशन इनोंने टेकनीकी डेवलब की कौन सी वाली पास्टराजेशन वाली एक मिनट कि टेकनीक ऑफ पास्टराजेशन पास्टराजेशन बहुत रिलेक्स बैठेंगे इसमें क्या हो रहा है फॉर एक्जामपल मैंने आपसे मिल्क का एक्जामपल लिया मिल्क को आप लो टेंपरेशर हाई टाइम हाई टेंपरेशर शॉर्ट टाइम पर गरम करके इसके माइक्रो और्ग्जिम्स को किल करते हो बहुत रिलेक्स बैठेंगे और ध्यान से सुनेंगे यह वही पास्चर जाब है जिनोंने एक सिधान दिया आप कंफ्यूज न करना चर्म प्लास्ब थियोरी वीजमेन की है कौन से सिधान ही गेव जर्म थियोरी ओफ डिजीज कौन से सिधान ही गेव जर्म पास्चर जर्म थियोरी ओफ डिजीज डिस इज नहीं रहा इज फू गेव जर्म थियोरी ओफ डिजीज आप जल्दी से याद कर लोगे लुइस पास्चर गेव जर्म थियोरी ओफ डिजीज कौन थे फादर ओफ माइक्रो बाइलोजी सुच्छ मजैवकी के जनक हमें ये बात याद करने की जरूरत है गैस आज कल कोरोना के बाद से कोविन के बाद से बड़ी वाइरस के बारे में चर्चा होने लगी है ध्यान से सुनना कभी ऐसा नहीं होगा कि अगर यहां वाइरस है अगर यहां वाइरस है तो ऐसा कभी नहीं होगा अजय आप यहां पे हैं ऐसा कभी नहीं होगा कि वाइरस यहां से उड़े और अजय को काट ले ऐसा नहीं होगा अपने आप यहां से उड़े और काट ले ऐसा नहीं होगा क्यों जब भी वाइरस बॉडी के बाहर है behave as particle behave as non-living जब किसी carrier जब किसी transmitting agent से अजय ऐसा नहीं होगा जब किसी carrier और transmitting agent से इसकी transfer होगी और फिर वो सजीवो के body में जाएगा living के body में जाएगा it will behave as living Summary is whenever virus is outside body सरीर से बाहर है behaves as non-living सरीर के अंदर आ गया behaves as living ये तो सजीवो और निर्जीवो की सजीवो और निर्जीवो की पीच की कड़ी है सजीवो और निर्जीवो की पीच की कड़ी है connecting link between living and non-living इतनी बात समझ में आ रही है ठीक क्या हम इतनी बात बिल्कुल गाइस कितने living organisms हैं जितने सजीवो हैं उनके बाडी में तो तरह के nucleic acids होंगी आगे मैं क्लास लूंगा on nucleic acids तो तरह की nucleic acids होंगी ती एन ए नाम सुना है दी ओक्सी राइबो नुकलिक एसिड बताओंगा आगे फ्रेडरिक मेसर की कहानी आर एन ए राइबो नुकलिक एसिड इन ओल लिविंग बेंग्स सारे सजीवो में ती एन ए एवं आरने होगा वाइरस इज एक्सेप्सन विशानू एक अपवाद है वाइरस के पास आइदर डी एन ए और आर एन ए ने ने वर बोथ ती एन ए और आरने दोनो नहीं होगी आगे पूरा एक सेशन वाइरस की सनचना पे उसके स्ट्रक्चर पे आगे पूरा सेशन होगा जबर जैस ओ एस एस मैंने आपको यह सिरीज गाइज वादा किया है और यह मैं निभाऊंगा इसलिए मैंने अपने चैनल पर स्टार्ट किया कि कोई घंटों की रेस्ट्रिक्शन नहों और हम लोग ओसम कंटेंड पड़ पाएं वाइरस इस हैविंग आइदर डियने तो डियने वाइरस डी ओक्सी राइबो नुकलिक एसिड और आरने तो आरने वाइरस राइबो नुकलिक एसिड नेवर बोथ दोनों नहीं होगा कितनी बार ऐसा होगा यह इस वाइरस को आप हलके में न लें इस वाइरस को आप हलके में न लें पूरे बिस्द को तो इसने तबाह किया है कई बार यह बैक्टिरियाओं को हमला बोलता है सम्टाइम्स वाइरस अर अटेकिंग बैक्टिरिया अगर वाइरस बैक्टिरिया को अटेक करेगा ऐसे वाइरस को आप ऐसे वाइरस को आप क्या बोलते हो बैक्टिरियो फाज बैक्टिरियो फाज पी एच ए जी ए सवाल बनता है क्या है बैक्टिरियो फाज बैक्टिरिय को अटेक करेगा बैक्टिरियाओं को अटेक करेगा आगे हम पूरी दिजीज पढ़ेंगे शौबिक पूरी आगे वाइरस के बारे में हम अच्छे से पढ़ने वाले हैं कितनी बात लुइस पास्चर के नाम लेते माइन में आ आईए रिकैप करें फादर ओफ माइक्रो बालोजी वान डेवलब टेकनिक ओफ पास्चराजिशन टू यूस्टू किल माइक्रो और्गिनिजम्स जर्म प्लाज्म थियोरी नहीं जर्म थियोरी हां री इन्होंने पताया इन्होंने डेवलब किया एंटी रेबीज वैक्सिन क आजकल कोरोना की वैक्सिन आई है डेवलब टी रेविज वैक्सिन गाइस पोलियो की वैक्सिन की किसने की अपके पास दो विकल्प है A. Edward Jenner B. John Sark S. A. L. K Edward Jenner और John Sark Edward Jenner और John Sark who developed polio vaccine Edward Jenner और John Sark who developed polio vaccine Guys John Sark ने S. A. L. K ये देखवा J. O. H. N. S. A. L. K पूरी बालोजी आपकी दिमाग में चाप दूँगा John Sark developed polio vaccine Edward Jenner ने इन्हें हम बोलते हैं father of vaccination father of immunization क्या बोलेंगे father of vaccination father of immunization सुक्स्म जीवों का अध्यन microbiology आगे जाके अलग अलग branch यहीं से बने bacteria की अलग साखा fungi की अलग साखा algae की अलग साखा virus की अलग साखा virus के नाम लेते हैं mind में आ रहा है connecting link between plant and animal either DNA और RNA never both DNA होगी तो DNA virus RNA होगी तो RNA virus और फिर सुक्स में जैव की microbiology study of micro organisms सुक्ष में जीवों का अध्याद गाइंज एक प्यारा question आपके लिए have a look on screen ध्यान से screen पर देखें और सवाल का जबाब देने का प्रयास करें question is हम let's solve भी करेंगे अभी मैंने आप से बताया कि Lewis pasture developed anti-rabies vaccine सवाल है rabies हमने बिमारी के नाम सुना है rabies is caused by question is rabies is caused by आपके पास विकल्प है bacteria अच्छा बिल्ली भी काट रही है अच्छा बिल्ली भी काट रही है डी वाइरस विचार ना मिले कुछ और सोच रहे हो विटामिन की कमी से नन rabies is caused by rabies is caused by ठीक अगर आपको लग रहे हैं कि भाई मच्छा के काट रहे से एक और दे दू option mosquito bite अभी मैं दो सवाल एक question और पूछूंगा फिर आप answer करना एक question और पूछूंगा फिर आप answer करना question number two दोनों सवाल लिख लूँ फिर मैं आपसे सवाल का जवाब पुछूंग which of the following which of the following is caused by which of the following is caused by mosquito bite कौन mosquito bite से हो रहा है बड़े खतनाक है ये मच्छड ये बड़े बड़ों का टैस और डैस कर देते हैं ए पहला option malaria malaria दूसरा option आप ध्यान से option सुल लो डेंग्यू हिंदी में बोलते हैं हड़ी तोड़ बुखार प्रेक बोन फिवर देख सी चिकन गूनिया चिकन गूनिया गाइस ये सबसे पहले कहां देखा गया बात करेंगे दी जैपनीज एंसेफलाइटीस गोरकपूर के चेत्रों में आपने सुना होगा आसपास के चेत्रों में जो वहां से होंगे इमोस्तन नहीं होंगे इ ब्रेन फिवर दिमागी बुखार ब्रेन फिवर एफ आल आफ दा अबव आल आफ दा अबव जी नन आफ दा अबव एक बैच में मैंने लोगों से सवाल पुछे तो लोगों ने जमाजम अलग अलग तरह के एंसर दिये जल्दी से गाइस पहले आप question number one पे आईए फिर हम question number two पे आएंगे first please give me answer of question number one first give me answer of question number one खर्यव जल्दी से लिखें आप question number one का जल्दी से आप answer लिखें और फिर हम लोग question number two पे आएंगे फिर हम लोग question number two पे आएंगे बहुत प्यारा question है the beauty of this question is कि बड़े बड़े लोग छोटी छोटी गलतिया करेंगे और उनका हो जाएगा डाइस और डाइस यह इस question की गाइस beauty है यह इस question की गाइस beauty है ठीक चलिए ओके फाइन question number one पे आएंगे कितनों के लग रहा question number one का how many of you first पाइया कितनों के लग रहा है question number one का answer is b जल्दी से लिखो me, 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 me कितनों को question number one का answer dog bite लग रहा है जल्दी से आप me, me, और me लिखें जल्दी से आप me, me, और me लिखें महिमा को two का f लग रहा है ओके fine जल्दी से me, me, मी लिखें ताकि मैंने भी चस्मा पहल लिया कि मैं आपके comment देख पाऊं ठीक ताकि मुझसे कोई गलती न हो guys listen very, very carefully listen very, very carefully listen very, very carefully ध्यान से सुनना और emotional मत होना my dear friends, question number one का right answer is d right answer is d virus question number one का right answer is d और मुझे one का one का d कोई दिख नहीं रहा है one का, अब yes बता रहे है one का d guys, one का rabies is caused by virus क्या मुझे आप ये बताओ dog यहाँ पे carrier है dog यहाँ पे transmitting agent है dog यहाँ पे carrier है dog यहाँ पे transmitting agent है dog is not causal agent यह causal agent नहीं है यह causal agent नहीं है rabies is caused by virus उस virus का नाम है rabdo virus r-h-a-p-d-o rabdo virus कौन सी वाइरस rabdo virus and it is transmitted by bite of canines जिनके पास नुकीली दाथ है आपके पास मैं आगे ज़िवन डाशन पढ़ाऊंगा आपके पास नुकीली दाथ है तो गाइस ओके तो rabies is caused by canine canines rabies का causal agent है गाइस rabies is also caused by raccoons r-a-c-o-n-s raccoons अभी दिखाऊंगा दिखते कैसे हैं also caused by pets foxes तो यह rabies के causal agent है rabies body का कौन से system को प्रहावित करेगा आप बोलोगे central nervous system आगे पढ़ोगे rabies central nervous system को guys प्रहावित करेगा it will affect CNS central nervous system सुनेंगे और जमा जम ध्यान से rabies कभी urine से blood से मल मुत्र fickle matter से transmit नहीं होगा not transmitted through urine blood and fickle matter इन animals के लार में saliva में virus है और जब ये जमा जम काटेंगे तो लार से saliva से virus body में transmit होगा कौन कौन बैट foxes raccoons canines dogs याद रहेगा yes और no बिलकुल याद रहेगा hope so yes और no आईए इन बातों को और समझते हैं question number 2 पे आईए question number 2 पे आईए what will be answer question number 2 पे आईए what will be answer question number 2 पे आईए what will be answer guys जो छोटी छोटी गलतिया आप करते हों exams में मुझे उन्ही गलतियों को आपको करने से रोकनी है उन्ही गलतियों को आपको करने से रोकनी है what will be answer to का क्या answer होगा जल्दी से मुझे to का answer आप बताएं to का answer आप मुझे बताएं मैं देख रहा हूं क्या answer आप लोग बता रहे हो ओके दीब सिखा जी बता रहे है ठेक त्रिपती जी बता रहे है विने जी बता रहे है नन फाइन ओके कार्तिक एफ बता रहे है guys see the beauty of question I was expecting जमाजम smartness from you guys जो की आप लोगों ने दिखाई right answer is none of the above जी इस में से कोई भी बीमारी का causal agent mosquito नहीं है सारे बीमारियों का carrier सारे बीमारियों का carrier सारे बीमारियों का transmitting agent ओ माई गॉड ट्रांस्मिटेट बाई सारे बिमारियों का कैरियर सारे बिमारियों का ट्रांस्मिटिंग एजेंट मॉस्किटो है यहाँ पे डैस और डैस होने के बाद मुझे उमीद थी कि आप यहाँ समहल जाओगे तो जितने लोगों ने नन ओफ दे अबव जी ओप किया प्राइश उनके लिए एक थमस अप एक जमाजम थम्स अप और आल दो जिनों ने नन ओफ दे अबव किया था अब थम्स अप फॉर आल दोस और जल्दी से आप लिंक को अपने दोस्तों के साथ खूब सेयर करेंगे जाइस मेक इट वाइरल ले इस मेक इट वाइरल चाहे म छाहे मच्छर काते हम लोग को जमाजम आगे बढ़ाते हैं की नहीं हम लोग को जमाजम आगे बढ़ाते चाहे मच्छर काते या ना काते मलेरिया देंगू इस चिकान गूनिया जपनीस itsS paper is इन सारे बिमारियों का carrier mosquito है, सारे बिमारियों का carrier mosquito है, किसी का causal agent mosquito नहीं है, ठीक, all these are caused by different types of causal agent, for example, इसमें से कौन सी प्रोटो जोवा के द्वारा होगी, आप बताओगे, malaria is caused by प्रोटो जोवा, यहां देखो आप, क्या बोलोगे, malaria malaria is caused by प्रोटो जोवा, कौन करेगा, प्रोटो जोवा, जिसका नाम है plasmodium, बिल्कुल आपके life science को guys, मैं बनाऊंगा strong, कहीं कोई shortcut और पहाने बाजी नहीं है, और बिल्कुल 90% आपको याद कराऊंगा, क्या करना है, Monday to Friday 9pm, आप मेरे साथ जीवन का रस लोगे, life science लोगे, देख, malaria is caused by प्रोटो जोवा, आगे और ध्यान से सुनो, it is transmitted by bite of, कौन काटेगा, आखिर इस प्रोटो जोवा को कौन लेकर कैरी करेगा, कैरियर कौन, ये हो गया female, symbol for female, पच के इस female से, female anaphylis mosquito, female anaphylis mosquito, caused by female anaphylis mosquito, female anaphylis mosquito, पहला हो गया, दूसरा, डेंगू is caused by, ध्यान से सुनना, डेंगू is caused by, वाइरस का नाम है, ये single extended RNA वाइरस है, डेंगू को हिंदी में बोलते हैं, हड़ी तोड बुखार, कौन से बुखार, प्रेक, बोन, फीवर, टेंगू is caused by, टेंगू वाइरस, वाइरस का नाम ही डेंगू वाइरस है, ये एक RNA वाइरस है, इसके पास RNA है, ये एक RNA वाइरस है, हमने अभी समझा कि, या तो इनके पास DNA होगा, या तो RNA होगा, never both, समझेंगे और ध्यान से, it is transmitted by bite of mosquito, ये mosquito कहां से है, तो विकल, A. Tulex, B. Aedes, किस प्रजाती का, किस स्पीसीज का mosquito, qlex और Aedes, जल्दी से आप कमेंट में लिख के बता है, डेंगू का जो वाइरस है, उसका जो मच्छड है, बड़ा ही रोमैंटिक है, पूरे दिन काटेगा, दिन में एक्टिव रहेगा, जब दिन में आप लापरवा हो, रात में जब आप alert हो, mosquito net लगा रहे हो, cream लगा रहे हो, mosquito repellent, तो यह अराम से ठक के सोएगा, it is active during daytime, as active during daytime, name is Aedes, name is Aedes, Aedes mosquito, ध्यांस सुना, अगर इसी Aedes mosquito के पास, ध्यांस सुना, आज मैं आपके concept जमा जम करूँगा, clear, ठेक, ध्यांस सुना, अगर इसी Aedes mosquito के पास, कोई वाइरस नहीं है, तो इस मच्छड के काटने से, कोई बिमारी नहीं होगी, अगर इस Aedes mosquito के पास, चिक वाइरस है, कौनसी वाइरस, चिक वाइरस, CHIK, तो ये cause करेगी चिकिन गुनिया, चिक वाइरस, चिकिन गुनिया, देंगू वाइरस, देंगू, नहीं वाइरस, नहीं बिमारी, याद रहेगा, ये दिखता कैसा है, आएए जरह इस पे प्रकास डालते हैं, have a look my difference ये देखिए ये आपको कितना खतरनाक female mosquito दिख रहा है एक काट दे और इसके पास अगर ये virus को carry कर रहा है तो ये बिमारी को transmit कराएगा carry कराएगा ये carrier है transmitting agent है ये causal agent नहीं है याद रहेगा आपको चिकेंगुनिया पर थोड़ी प्रकास डाल दूँ mosquito born viral disease क्या करेगा fever and severe joint pain 1952 में सबसे पहले Southern Tanzania Africa में इसकी खोज की गई देख ये RNA virus है इसके पास RNA है that belongs to alpha virus genus of family टोगा वाइरी चिकेंगुनिया सब्द जाहिर से बात कहां से निकल के आया derived from a word in कीमा कॉंडी language कीमा कॉंडी कौन बोल ला है तंजानिया के लोग बोल ला है मतलब to become contorted and describe the stupid appearance of sufferers with joint pain अर्था अभी आर्थो राइटी से बिदा है आपको पिल्कुल आप ध्यान से सुनना अगर मैं एडीस की बात करूँ चिकेंगुनिया इस ट्रांस्मिटेट टु यूमेन बाई फिमेल इंफेक्टेड मॉस्किटोस ठीक आप जेंडर को बहुत ध्यान से देख लें मच्छडों की एडीस एजिप्टी और एडीस एलबो पिक्टस ये इनकी जात है एडीस इनका जीनस है इस टु इस्पिसीज चैन ऑल्सो ट्रांस्मिट अदर मॉस्किटो बॉर्ण वाइरस जैसे की डेंग्यू हड़ी तोड बुखार पूरे दिन काटेगा और जमाजम रात में सोएगा मोस्ट एक्टिव अर्ली मॉर्निंग एंड लेट इवनिंग जमाजम इसमें लोग होंगे सुस्त मच्ड रहेगा चुस्त और दुरूस्त और जमाजम लोगों को काटेगा हमें इस मच्चर से बचने की जरुरत है यह देखुआ बाई तुम मुझसे मेरे ऑनलाइन बच्चों से दूर रहे डिजिस अकर्स इन एफ्रिका एंड एसिया ऑल्दो इंपोर्टेट केसे हैं डिकोर्ड़ेट इन by the WHO in European region and region of Americas 2005 के बास तो मिलियन से ज़्यादा केसे इनकी रिपोर्ट की गई हमें इस बात को समझना है यह वही धान से देखिए इस रकून को यह वही रकून है नौर्थ अमेरिका में मिलने वाला मैमेल्स हैविंग ग्रे हैर जो जो रैबीस का कैरियर है रैबीस नामक बिमारी का वाहग ध्यान से देखिए इस चमगादर को नराज मत हो यह भी रैबीस का कैरियर है फॉकसेस कैनाइन जिनके पास नुकीली दाथ चाहे वो रकून हो चाहे वो डॉग हो चाहे वो फॉकस हो इनके लार से सलाइवा से रैबीस नामक मिमारी का क्या होगा ट्रांसमिशन होगा जो एक वाइरल बिजीज है सवाल यह बनता है गाईज आप जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख कर बताओ हरी आप हरी आप फास्ट फास्ट हूँ डेवलप एंटी रैबीस वैक्सिन हरी आप गाईज हूँ डेवलप एंटी रैबीस वैक्सिन जल्दी से आप मुझे बताओ हूँ डेवलप एंटी रैबीस वैक्सिन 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 चलिए गाईज जल्दी से आगे बढ़ेंगे इट इस लुइस पास्चर जॉन साग पोल्यो वैक्सिन Edward Jenner father of vaccination है नमब जे की बाद जबर जस्ट जबर जस्ट जपर जस्ट जपनीज एंसेफलाइटीस जपनीज का जे एंसेफलाइटीस का ए जपनीज का जे एंसेफलाइटीस का ए इसी को आप बोलते हो वन टाइप आफ ब्रेन फिवर वन टाइप आफ ब्रेन फिवर थे कास्ट बाइट आफ मॉस्कुटो यह वाली कौन नी मॉस्कुटो यह मॉस्कुटो पानी से भड़ा हुआ धान के खेतों में कोरकपूर के आसपास के छित्रों में खूब जबजस्ट फ्रेस वाटर में ब्रीड करती है एक एक बात आप देख रहो गाइस क्लियर्टी के साथ मैं आपको समझा रहा हूँ है ने गाइस एक एक बात कितने आपके मन में सवाल आ सकते हैं कितने आपके मोर इंपॉर्टन एक्जाम में सवाल आ सकते हैं वो सब कुछ यहाँ पे अजीत तिवारी सर यूटूब चैनल पे कवर होगा क्या गाइस आप चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हो नहीं तो कर लो तुरंत जमाजम वीडियो को लाइक कर लियो कर लो जमाजम और सेशन के बाद अपने दोस्तों के साथ ग्रुप्स में सोसल मेडिया में कैस ताली एक हाथ से नहीं बसती आप जमाजम सपोर्ट करोगे तो आप चलोगे एक कदम मैं चलूँगा सो कदम ये मेरा आपसे वादा है आईए इन बातों के साथ मुस्कुलाते हुए आगे जीवन के संघर्स में जीवन के सफर में और आप कोई एक्जाम दोगे जहां बालो जी आएगी और अगर आप सिरीज में रेगुलर हो, लाइव हो एंसर कर रहे हो, इंट्रेक कर रहे हो भले गलत हो जाए तो मेरा दावा है कि आप awesome performance कर के आओगे no if and but no short and cut इस पर्स्ट बात है गाईज सवाल बनता है जेनेटिक्स क्या है? एक question देखेंगे जेनेटिक्स आनुवांस की जेनेटिक्स इज स्टडी ओफ जेनेटिक्स इज स्टडी ओफ आपको जबर जस ओफ लाइन ओन लाइन दोनों की फिलिंग आने वाली है जेनेटिक्स इज स्टडी ओफ किसका अध्यन है? A TNA B RNA T Oxy Ribonucleic Acid दोनों के अंतर भी आप पड़ोगे RNA Ribonucleic Acid ठीक? फिर Gene बात करेंगे क्या है Gene क्या का हमने? फिर D is Heredity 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 E is Variation Variation बहुत रिलाक्स बैठना Variation अब आपके पास First Option पहला आप्सन में A B And C दूसरा विकल्प में A B C And D तीसरा विकल्प में D और E चौथा विकल्प में All Of The Above चल्दी से आप जो फिल करते हो मुझे जमा जम कमेंट सेक्शन में लिख कर बताऊं First Option A B And C Second Option A B C And D DNA RNA Gene And Heredity Third Option T And E Fourth Option All Of The Above 1 आपको कमेंट में 1 2 3 4 जो आपको सही एंसर लगता है वो आपको कमेंट सेक्शन में अपना एंसर गाइज लिखना है जो आपको सही एंसर लगता है और Monday to Friday Time PM आना नहीं भूलेंगे वो आपको गाइज सही एंसर यहाँ पे लिखना है जो आपको सही लग रहा है वो आपको सही एंसर लिखना है जल्दी Hurry up Fast मैं आपके एंसर देख रहा हूँ मैं आपके एंसर देख रहा हूँ Okay, great Okay, fine Hurry up Hurry up सबसे बुरा क्या होगा एंसर गलत होगा कोई बात नहीं यह तो घर की बात है कोई बात नहीं ये तो घर की बात है एंसर गलत हो जाए हम इमोसनल नहीं होगे The more you interact the more you learn गितना आप इंट्रेक करोगे उतना ही मेरे प्यारे बच्चो आखों के तारों सीखोगे है कि नहीं सुनेंगे ध्यान से 90% लोगों ने 90% लोगों ने गलत एंसर किया है राइट एंसर इस अभी देखते हम राइट एंसर क्या है राइट एंसर क्या है तेक ध्यान से सुनना मेरी बात अजय आप सेशन में हैं अभी मैं बात करूँ गा अजय आप सेशन में हैं यस और नो जल्लीन से मुझे बताएं यस और नो मैं कभी-कभी किसी-किसी का नाम लेकर बात कर लिया करूँगा बस आप emotional नहीं होंगे ठीक, चलिए So guys, listen very carefully Okay, अजये, मैं आपके साथ करूँगा कुछ experiment और मुझे पूर्ड और अटूट विस्वास है कि आप emotional नहीं होंगे Guys, एक big thumbs up Ajay के लिए एक big thumbs up Ajay के लिए Ajay ने मन लगा के पढ़ाई की खूब मन लगा के इस वेरि गूद बॉय है न खूब मन लगा के पढ़ाई की इनकी जॉब लग गई आजकर जॉब लगने से पहले इमोसल नहीं होना जॉब लगने से पहले क्या रिस्ते आ रहे हैं अजयें बात कुछ परसनल है इमोसल मत होना ठीक मैं नहीं पूछूँगा लेकिन जैसे जॉब लगी रिस्तों की बार लग गई जमाजम रिस्ते आ रहे हैं लड़का डीम है लड़का आईयस राइंका रहे हैं जो जिस छेतर की बात हो रही है जमाजम रिस्ते आए ठीक सवाल बनता है रिस्ते कैसे कैसे आए सवाल बनता है रिस्ते कैसे कैसे आए गाइंस इमोसल मत होना मैं सिर्फ बाडी का एक करेक्टर सिर्फ बॉड़ी का एक करेक्टर हेर की बात करूँगा सर के बाल की बात करूँगा हेर की बात करूँगा यह देखो यह अजय है मेल इनके हेर यह इनके खूब जमाजम रिश्ते आए ध्यान सुनना गाईज इमोसिनल बिल्कुल मत होना topic समझने की बात हो रही है इनके hair black और straight जो बड़ा ही common है ST for straight इनके पास जो रिष्टे आए कैसे कैसे है देगो black and straight बात hair क्यों हो रही है black and curl brown and straight brown and curl फिलान में 4 option चलो red दे दू red and curl 5 option अजय को दे रहा हूँ अजय आपको इस में से जो पसंद हो बात hair क्यों हो रही है black and straight black and curl life science बड़ा मजदार है बसरते की subject को उसके nature के according पढ़ा जाए brown and straight brown and curl red and curl अजय आपको जो पसंद है जल्दी से आप जल्दी से आप comment section में लिख कर बताएं अजय आप को जल्दी से लिख कर बताएं नहीं तो मैं खुद आपके लिए पसंद कर दूँगा है नहीं तो मैं खुद आपके लिए पसंद कर दूँगा जल्दी से आप comment section में लिख कर बताएं हर्यप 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 फिल्हाल अजय को अजय हर्यप brown कौन सा brown straight brown curl अचा अरे दो नहीं एक बता बच्चे देखवा मान लिया कि अजय को पसंद है black and straight ये देखवा आप black and straight साधी हुई relax बैठना guys साधी हुई सब कुछ अच्छा चल रहा था साधी के तीन वर्सों के बार घर में लक्षमी आई अजय को बढ़ाई क्या हुआ बिटिया हुई और बिटिया का जो hair का pattern है बिलकुल पापा और मम्मी की तरह black और straight बिलकुल black और straight बिलकुल पापा और मम्मी की तरह सो अजय को बहुत बढ़ाई लच्छमी आई है बिटिया हुई है फिर कुछ वर्सों के बार आफ्टर टू एन हाफ यर्स फिर ये पापा बने कि मोस्तल मत हुदा हम कंसेप्स समझ रहे हैं फोकस अन कंसेप्ट और नर्स ने बताये कि सर दिस टाइम बेबी बोई है बेटा हुआ है बढ़े उच्छल पढ़े अजय उच्छा की अति उच्छा की सीमा न रही जैसे बच्चे को गोध मिलिया इनके तो होसी उड़ गए पच्चे का हेर पैटर्ण बेटे का हेर पैटर्ण रेड और कर्ल ओ माई गॉड हेर पैटर्ण रेड और कर्ल बढ़े गुस्सा में अजय आ गए गुस्सा कंट्रोल नहीं हो रहा है अजय इमोस्तल मत होना अजय इमोस्तल मत होना है न लिसन वेरी वेरी केरफुली आप खुद को समाले तब तक मैं पानी पीता हूँ और फिर जेनेटिक्स की बात करता हूँ गयर बिल्कुल मिया बीवी में लडाइँ चल लई है जब लिए तुम्हारा बलक रेस्टेट मेरा बलक रेस्टेट यह रेड और कर्ल कैसे यह कैसे हुआ भाई रेड़ और कर्म कैसे ? लिसनद वेयरी वेयरी क्यारफ़ुली कई बार ऐसा होता है कि Państwo सुखेंट वाइफ फेयर, बेबीज और अल्टरा डार्क हंब्टा कर दो सुखेंट डार्क वाइफ डार्क बेबी हिस अल्टराफेयर खुछ भी पॉस्बल है कई पिड़ी पहले चाहे फादर साइट चाहे मदर साइट इनके वाइफ के दूर के पुर्वच इस्टेंड एंसेस्टर थे बच्चे के मेटर्नल नन्याल पक्च में इनका जो हैर था वो रेड और कर्ल था कई पिड़ी तक ये लक्षड सप्रेस रहा और एक पिड़ी से दुसरे पिड़ी में पास होता रहा आफ्टर बिंग सप्रेस्ट फॉर नंबर ऑफ जेनरिशन ये री एपेर हुआ इनके बेटे में पुर्वजों के लक्षडों का री एपेरेंस इस कॉल एटा विजम ये कोई नई बात नहीं है ये तो पुराना वर्जन है इट इस री वर्जन एटा विजम और री वर्जन री एपेरेंस ऑफ एनसेस्टल करेक्टर पुर्वजों की लक्षड का री एपेर होना अगर इस परिवार को देखें तो बच्चों में कुछ लक्षड माता पिदा के हैं है डिटी है और कई बर ऐसा होगा कि यहां से आया पाइड यहां से आया स्ट्रेट और बन जाएगा रेड एंड इस्ट्रेट दो करेक्टर मिक्स होंगे और उन लक्षडों का पनेगा वेरियेंट ओ जाएगा वेरियेशन Genetics क्या है आनुवांस की Genetics is study of Heredity and Variation Genetics is study of DNA नहीं RNA नहीं Gene नहीं Heredity यस Variation यस T and E Third is the right answer Guys Next class आज मैं आपको यही wind up करूँगा क्योंकि next class मेरी आपके साथ सारे 10 बजे Academy के YouTube channel Let's crack UPSC पर होनी है जब और जब सेशन में आपके लिए लेने वाला हूँ आप भी जानते हो and today's session is very important हम लोग उसे करने वाले है जब और जस मैंने आपके लिए PPT's बनाई है guys session खूब interesting होगा आप लोग ऐसे ही मेरे साथ बने रहें जुड़े रहें तिक आप लोगों का ऐसे guys आप लोग बने रहें जुड़े रहें okay so Monday to Friday हम लोग इस टॉपिक में आगे मुझे आपसे और बाते करने मैं आपसे करूंगा आपका बहुत बहुत धन्यवार आप मेरे website जरूर विजिट करें www.ajitlive.in अपना feedback जरूर दें feedback के साथ साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें ताकि मैं और आपके लिए awesome content लेकर आऊं अभी तक अगर आपने यूट्यूब चैनल जोइन नहीं किया guys so subscribe कर लेंगे चैनल अभी तुरंत अजीत तिवारी सर whatsapp अगर आप मुझसे कोई academy के paid courses के बारे में geography optional मैंने आज से रिजूम किया है oceanography कोई आप उसमें आप कोई पूछना चाहते हो you can ask contact number है टेल्गाम चैनल आप जोइन करेंगे twitter और facebook पे आप मुझे follow कर लिजिए fine नीचे guys description link में मेरे facebook page website www.ajitlife.in टेल्ग्राम चैनल के links और मेरी academy के courses के बारे में information है don't forget to use code Ajitlife to get 10% discount and more important आपको मैं जबरजस्ट awesome guidance दूँगा love you all thanks watching ऐसे आप जुड़े रहें खूब मेहनत करें कल genetics की बात आगे बढ़ाएंगे और अभी आप 30 minutes ब्रेक लें 10 30 पे see you in achiever series of unacademy let's crack UPC CAC unacademy के YouTube channel पे आपसे मुलकात होगी let's crack UPC CAC में 10 30 मेरा session है see you guys अभी मैं टेल्ग्राम चैनल में आपके सामने ही link share कर दे रहा हूं आप मुझे पताना कि क्या आपको उसका link दिखा in my telegram channel guys let me know जल्दी से आप मुझे बताओ दिखा तो yes नहीं दिखा तो no जल्दी से आप जमाजम मुझे बताएं तो guys मैंने आपके लिए यह अब जल्दी देखो L15 क्या आपको यह L15 का link दिखा atmosphere की awesome session in my telegram channel link नीचे description में है okay guys take a break see you hurry up hurry up yeah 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 झाल झाल